Hey guys once again welcome back to my channel makeup for love and desire और आज मैं आप लोगों के साथ ये वाली glam glowy bridal makeup look share करने वाली हूँ। सो गाइस अगर आप इंटरेस्टेड हो तो चलो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हो मेरी फेस बहुत ज़्यादा लाइक पफी दिख रही है क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है। तो मैं अपनी स्किन को थोड़ी सी प्रेप कर लूँगी। इस और इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे Alps Goodness की ये वाली जो Liquorice Powder आती है इसे as a face pack use किया है और इसे मैंने purplle से लिया है। आप भी ले सकते हो, बहुत सारे लाइक वेरिएशंस में available है। तो इसे मैंने सबसे पहले पेस्ट बना लिया है। इसके लिए एक इस तरीके की ग्लास बोल में मैंने इस पाउडर को ले लिया है और इसके साथ मैंने यहाँ पे रोज़ वाटर को मिक्स किया है। आप चाहे तो नॉर्मल वाटर भी मिक्स कर सकते हो। और क्योंकि मेरी स्किन टाइप थोड़ी सी ड्राई है तो इसके साथ मैंने एक रोज़ हिप ऑयल यहाँ पे ऐड किया है। आप भी कर सकते हो, इससे बहुत अच्छी वाली एक ग्लो आपको दिखने वाली है। तो इस पेस्ट को मैंने इस तरीके से एक ब्रश की हेल्प से पूरे फेस पे और थोड़ी सी नेक एरिया पे भी अप्लाई किया है। एंड गाइस इस पेस्ट को थिक पेस्ट ही बनाना है और बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लेना, मतलब कि बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना ताकि कोई भी लम्स ना रहे। तो कुछ इस तरीके से अप्लाई करके टेन टू फिफ्टीन मिनट्स तक आपको इसे रखना है ताकि ये बहुत अच्छे से स्किन में लाइक इसकी जो गुडनेस है वो स्किन के अंदर चला जाए। इसके बाद आप इसे वॉश कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे एक इंस्टेंट ग्लो आपको दिख रही होगी। इसके बाद मैंने यहाँ पे अप्लाई कर लिया अपना मॉइस्चराइजर। एंड गाइस आपकी स्किन टाइप कुछ भी हो, मेकअप से पहले आपको बहुत अच्छे से मॉइस्चराइजर अप्लाई कर लेना ही है। इसके बाद मैंने यहाँ पे कंसीलर अपने आईलिड एरिया पे अप्लाई किया है एज my eye shadow base और इसे बहुत अच्छे से फिंगर की हेल्प से ब्लेंड कर रही हूँ। एंड आई शेडो बेस को सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे ममाअर्थ की कॉम्पैक्ट पाउडर एक पाउडर ब्रश की हेल्प से अपनी आईलिड एरिया पे अप्लाई किया है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे मार्स की eye scan की आई शेडो पैलेट से ये वाला जो वार्म ब्राउन शेड है इसे एक फ्लफी आई शेडो ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से आउटर कॉर्नर से लेकर इनर कॉर्नर तक क्रीज लाइन पे इस तरीके से ब्लेंड कर लिया एज माई ट्रांजिशन शेड। और इसके बाद ये वाली जो shimmery champagne gold kind of shade है इसे बिल्कुल मिडिल आईलिड पे इस तरीके से अप्लाई कर लिया है। मैं बहुत ही सिंपल वाली I look create करने वाली हूँ इस लुक के लिए और कुछ इस तरीके से फिंगर की हेल्प से ब्लेंड कर लिया। Then ये वाला जो डार्क ब्राउन शेड है इसे एक फ्लफी आई शेडो ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से पिक करके अगेन आउटर कॉर्नर को थोड़ा सा फोकस करके ब्लेंड किया है एंड थोड़ा सा क्रीज लाइन पे भी ब्लेंड किया है ताकि आउटर कॉर्नर थोड़ा सा ज़्यादा डिफाइन हो जाए। एंड then मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी की वाली जो काजल है इसे अपनी water line, tight line and अपनी लाइनर एरिया पे इस तरीके से अप्लाई किया है। थोड़ी सी थिकली अप्लाई किया है क्योंकि मुझे काजल को ही ज़्यादा हाईलाइट करना है आज के लुक के लिए। सो गाइस अब मैं थोड़ी सी ग्लिटर्स यहाँ पे अप्लाई करने वाली हूँ। ये वाले जो तीन शेड्स है इन तीनों शेड्स को मिक्स करके इस तरीके से आप चाहे तो ग्लिटर वाले जो स्टेप है इसे स्किप कर सकते हो अगर आपको ग्लिटर्स नहीं अप्लाई करना है तो। एंड सेम कलर से ग्रेइश काइंड ऑफ जो शेड है इसे पिक करके एक एंकल ब्रश की हेल्प से मैंने अपनी आईब्रोज को भी इस तरीके से फिल एंड ड्रॉ कर लिया है।
सो, आईब्रोज के बाद अब चलते हैं बेस मेकअप पे और इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे आईबा की फ़ोटो परफेक्ट प्राइमर को बहुत ही लिटिल अमाउंट में लेकर मोस्टली टीजोन एरिया में इस तरीके से अप्लाई किया है एंड बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लिया है ताकि जो पोर्स है बहुत अच्छे से मिनिमाइज हो जाए। और ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है तो किसी भी स्किन टाइप वाले इसे यूज़ कर सकते हैं एंड ये बहुत अफोर्डेबल भी है। एंड नेक्स्ट स्टेप पे मैंने यहाँ पे ममा अर्थ के कॉम्पैक्ट पाउडर को इस तरीके से पाउडर ब्रश की हेल्प से लेकर मोस्टली जो जहाँ जहाँ पे मैंने प्राइमर्स अप्लाई किया उन एरियाज पे अप्लाई किया देन टोनर को इस तरीके से स्प्रे कर लिया है। तो ये दोनों स्टेप को आप फॉलो करके देख सकते हो, आपकी मेकअप बिल्कुल स्मूथ होगा, फ्लॉलेस होगा एंड लॉन्ग लास्टिंग भी हो जाएगा। तो आप ट्राई करके देख सकते हो। इसके बाद मैंने यहाँ पे बहुत अच्छे से एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से डैप कर लिया ताकि बहुत अच्छे से सब कुछ मिक्स होकर सेट हो जाए। एंड then मैंने यहाँ पे फाउंडेशन के लिए यूज़ किया है लैक्मे की nine to five primer matte cover foundation और इसमें मेरा शेड है वार्म बेज। तो इसे इस तरीके से अप्लाई करने के बाद एक ब्रश की हेल्प से मैंने बहुत अच्छे से पूरे फेस में स्प्रे कर लिया है। एंड फाउंडेशन को बहुत अच्छे से स्प्रेड कर लेने के बाद मैंने एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे इनसाइड कॉस्मेटिक्स की एच डी कंसीलर को इस तरीके से under eye, nose, forehead, cupid bow, chin areas पे अप्लाई करने के बाद अगेन पहले सेम ब्रश की हेल्प से बहुत अच्छे से स्प्रेड कर लिया है and then again damp beauty blender की हेल्प से डैप डैप करके ब्लेंड कर लिया है। और इस कंसीलर में मेरा शेड नंबर है एल एन पी फिफ्टीन। अगर आपकी स्किन टोन मेरी तरह फेयर टू मीडियम है तो आप इस शेड को ट्राई कर सकते हो, बिल्कुल बेस्ट काइंड ऑफ शेड है एंड कंसीलर है। अब आते हैं मेन एंड इंटरेस्टिंग पार्ट पे, जिससे आपको बिल्कुल प्रॉपर वाली एंड रियल वाली ग्लो मिलने वाली है। तो ये है स्विस ब्यूटी की इल्यूमिनेटिंग लिक्विड हाइलाइटर एंड इसमें मेरा शेड है गोल्ड। तो इसे कुछ इस तरीके से अप्लाई करने के बाद मैंने बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लिया एंड आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी वाली एक ग्लो आ रही है। इसके बाद पूरे मेकअप बेस को सेट कर लिया मैंने ममाअर्थ के कॉम्पैक्ट पाउडर से और शेड नंबर है जीरो थ्री। सो नेक्स्ट मैंने यहाँ पे अप्लाई कर लिया ब्लशर और इसके लिए मैंने यहाँ पे मार्स की ब्लशर पैलेट यूज़ किया है और इसमें से ये वाले जो ब्लशर शेड है इसे ब्लशर ब्रश की हेल्प से पिक करके चिक्स एरिया पे अप्लाई किया है। देन रॉक्सी रेवोल्यूशन पैलेट से ये वाला जो कंटूरिंग शेड है इसे पिक करके इस तरीके से हर सब चीक्स, जॉ लाइन एंड अपनी फिंगर की हेल्प से अपनी नोज़ को कंटूर कर लिया है। हाइलाइटर के लिए भी मैंने सेम पैलेट से ये वाला जो हाइलाइटर शेड है इसे पिक करके इस तरीके से cheek bones, cupid bow, chin, forehead and अपनी नोज एरिया को हाईलाइट कर लिया है। एंड ये वाली जो पैलेट है बॉम्ब पैलेट है, आप डेफिनेटली ट्राई करके देख सकती हो। तो कुछ इस तरीके से हाईलाइटर अप्लाई करने के बाद आप ग्लो देख सकते हो। इसके बाद अगेन टोनर की हेल्प से सारे मेकअप को सेट कर लिया है। अपनी आई लुक को कंप्लीट कर लूंगी। आई लुक को कंप्लीट करने के लिए वाला जो ब्राउन शेड है इसे एक स्मॉल ब्रश की हेल्प से पिक करके लोअर लैश लाइन को इस तरीके से स्मज कर लिया है पहले। और इसके बाद मैंने यहाँ पे एक सेम काजल को इस तरीके से लोअर लैश लाइन पे अगेन थोड़ा सा डीपली एंड थोड़ा सा थिकली अप्लाई किया है ताकि लोअर लैश लाइन बहुत अच्छे से डिफाइन दिखे।
एंड then थोड़ी सी लिक्विड लाइनर भी अप्लाई कर लूँगी और इसके लिए मैंने यहाँ पे एन वाई बी की वाली लिक्विड लाइनर यूज़ किया है। इसकी हेल्प से मैंने बहुत ही थीन तरीके से एक विंग लाइनर क्रिएट किया है और क्योंकि काजल पहले से ही था इसलिए थोड़ी सी थिक दिख रही है liner. And then same liquid liner की हेल्प से ही मैंने आइस की इनर कॉर्नर्स को थोड़ा सा एक्सटेंड करके शार्प लुक दिया है। एंड then essence की I love extreme volume mascara को दो से तीन कोट मैंने अपनी अपर एंड लोअर लैशेस पे अप्लाई किया है। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पे फॉल्स लैशेस अप्लाई कर लिया है। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो। इसके बाद मैंने यहाँ पे Mamaearth moisture matte lipstick को अप्लाई किया। इसमें मेरा शेड है जीरो वन जो कि एक काफ़ी अच्छी प्यारी सी न्यूड शेड है। बट आप इस लुक के साथ मरून या फिर रेड शेड भी वेयर कर सकते हो। सो, इसके बाद मैंने अपनी लुक को कंप्लीट कर लिया है ज्वेलरी एंड आउटफिट के साथ। So that's my final look guys. I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, आज की लुक आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है एंड इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। एंड गाइस प्रोडक्ट्स डिटेल्स के लिए आप मेरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट कर सकते हो। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, stay blessed, stay happy and thank you for watching guys. Love you all.